ये मतलब ये डिक्लेयर करके पहली इनिंग्स में कौन दस विकेट से हारता है भाई?
पाकिस्तान।
अगर कोई भी कुछ नहीं कर सकता तो बॉब्सी कर लेगा।
हम्म।
लेगा।
कोई मसला है किंग कर लेगा। किंग खुद मसला बना बन के बैठा हुआ है। भाई आप ये क्यों नहीं समझ रहे हैं?
बांग्लादेश वाले नाराज़ थे विद शेख हसीना, पर निकाल दिया उन्होंने पाकिस्तान का पसीना।
अच्छा। इन्होंने इस बार कप्तान ये सोच के नहीं बनाया कि बाबर आजम को बुरा लग जाएगा। इस बार इन्होंने ये सोच के बनाया शान मसूद कि भाई अंग्रेजी अच्छी बोलता है।
बांग्लादेश ने कर दिया खेला, पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में घुसकर 10 विकेट से पेला।
यार वो तो इनको आदत है ना, इंडिया से तो आदत पड़ी चुकी है, हर कोई अंदर घुस जाता है फिर इनको मार के चला जाता है।
हाँ।
तो बांग्लादेश ने कोई नया काम नहीं करा है।
लेकिन लेकिन बांग्लादेश ने देखो एक तो नया काम किया है कि बांग्लादेश की क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को पाकिस्तान में कभी जाकर हराया नहीं था।
हाँ हाँ, ये ये नया है।
तो ये जो बड़ी विक्ट्री है 10 विकेट से हराया है। लेकिन मुझे एक बात बताओ कि क्या ये वाकई में है शॉकर कि पाकिस्तान की टीम लग रही है बिल्कुल जॉकर?
हम्म जॉकर
भाई ये ये मतलब ये डिक्लेयर करके पहली इनिंग्स में कौन 10 विकेट से हारता है भाई?
पाकिस्तान। अरे ये तो कई बार कर चुके हैं, इनके आप रिकॉर्ड्स निकाल के देखिए, ये पहली बार नहीं है कि ऐसा कुछ इन्होंने कर दिया है।
ओहो।
और पाकिस्तान की टीम, मतलब मैं तो ये सोच रहा हूँ कि इन्होंने कप्तान तो बना दिया, इन्होंने इस बार कप्तान ये सोच के नहीं बनाया कि बाबर आजम को बुरा लग जाएगा, इस बार इन्होंने ये सोच के बनाया शान मसूद कि भाई अंग्रेजी अच्छी बोलता है।
हाँ।
तो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है आप देखें, इनकी इनिंग्स भले ही दस दस मिनट में एकदम से पैक हो रही हो, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आधे आधे घंटे चल रही है।
हाँ ये बात तो है। हाँ हाँ। तो कहेंगे कहेंगे ऑन द फ़ील्ड तो हम अपना मज़ाक उड़वा सकते हैं, ऑफ़ द फ़ील्ड नहीं उड़वाना है हमें।
देखिए बड़ी बात है ये। हाँ सही बात है वो।
ये बिल्कुल सही दिशा में चल रहे हैं लोग।
और और इतना अच्छा लड़का है वो, इसने एक बार ये नहीं बोला कि इंशाल्लाह माशाल्लाह बॉयज प्लेड वेल, उसने एक बार ये जुमला जो है इस्तेमाल नहीं करा है।
हाँ हाँ। तो उसके लिए उसके लिए बॉयज़ को प्ले वेल भी तो करना पड़ेगा ना।
नहीं वो तो एनीवे बोल देते थे ना, आप समझ नहीं रहे हो, मजबूरी में एक आधा सेंटेंस आता है, पाकिस्तान का हर क्रिकेटर बोल के आ जाता था।
अच्छा वो उस बात का भी बुरा नहीं मान रहा कि शा, शाहीन अफरीदी के उसने यूँ हाथ रखा, शाहीन अफरीदी ने हाथ हटा दिया, यूँ कर दिया कि भाई यहाँ से।
इसने कहा तो ये तो शाहीन अफरीदी पहले भी कर चुके हैं। ये भैया इंडिया और पाकिस्तान का मैच था, वर्ल्ड कप का टाइम था, उसके अंदर बाबर आजम आए, बहुत बढ़िया विकेट लिया, चल भाई।
हाँ हाँ।
<laughs> तो शाहीन अफरीदी ये करते रहते हैं और कप्तान कोई भी हो पिलता रहता है।
तो हाँ बिल्कुल। तो भाई सबसे बड़ी जो अपडेट है, सबसे बड़ी जो खबर है वो ये है कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की होती है, लेकिन ये जो बॉर्डर पार जो ट्रॉफी चल रही है यहां पर भाई पाकिस्तान वैसे तो रोड बनाता है, चाइनीज रोड बनाता है पाकिस्तान अपने देश में।
हाँ करेक्ट बात है। हाँ वो भी चाइना ही बना रहा होता है, इनका अपना वो भी नहीं लग रहा। ये लोग बॉर्डर पार गधे बेचते हैं, वो यहाँ पे आके इनको सामान देते हैं।
हाँ। लेकिन यार ये तो बता, चार दिन के बाद वो जो नसीम शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी, एक बात को तो मैं मानता हूं कि जो इतनी जो बातें हो रही थी कि पाकिस्तान की ये ऐसी पिचेस हैं, इन पर कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा, रिजल्ट नहीं निकलेगा, पाटा विकटे हैं, पाकिस्तान ने कहा कैसे नहीं निकलेगा, हम आपको हार कर दिखाएंगे, रिजल्ट निकाल दिया।
हाँ। क्या? पाटा। नहीं, वो हमारा टारगेट ही नहीं है इस बार।
आ, आ,
ये पाकिस्तान वाले बोला हमारा टारगेट ही नहीं, हम नहीं जीतेगा।
बांग्लादेश इस बार ही भरा बैठा था, इनके घर में भी बड़ी तकलीफें चल रही हैं, ऊपर से शाकिब अल हसन का नाम किसी मर्डर केस में आ गया है, तो तो इतना कुछ हो रहा है वहां पे कि उन सबको पॉइंट प्रूव करना था।
हाँ बिल्कुल। हाँ यार वो ये तो बिल्कुल ही अजीब सा है। हाँ हाँ
मैं तो कह रहा हूँ एक बीच में होते होते रह गया था, वो शाकिब भाई ने वो बॉल डालने लगे, रिजवान भाई पीछे मुड़ गए, अरे मैं नहीं खेल रहा।
हाँ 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 यार रिजवान बहुत टाइम वेस्ट कर रहा था।
ओ भाई शाकिब भाई ने धैड़ करके मारी है भाई साहब बॉल।
हाँ मैंने कहा तू जानता नहीं है, बॉलों से खेलता हूं मैं, मतलब ये पुराने भी फोटोज आपने देखे होंगे कि वो खेलते रहते हैं।
सही बात है, लेकिन <laughs> लेकिन मैं ना डिसअपॉइंटेड हूँ थोड़ा बांग्लादेश से, शाकिब से खास तौर पे।
हाँ हाँ निशाना चूक गया।
यार इनको ना निशाना लगाना नहीं आता है। आप सीखो सिराज से जाके कैसे कोनी तोड़ी थी अगले ने। देखिए ऐसे ऐसे लगाया जाता है निशाना।
बिल्कुल। और बिल्कुल, और बांग्लादेश लोग ये भी कह रहे थे कि बांग्लादेश वाले नाराज थे विद शेख हसीना, पर निकाल दिया उन्होंने पाकिस्तान का पसीना।
क्या? अच्छा, अरे वाह, you can't see me John Cena. उनको कोई बॉल नहीं दिख रही थी, उनको कोई बैट नहीं दिख रहा था यार, कुछ भी कर रहे थे ये पाकिस्तान वाले
लेकिन ये हुआ कैसे, ये हुआ कैसे रावलपिंडी टेस्ट में जब पाकिस्तान पहले बैटिंग करने आया, 448 रन 6 विकेट के नुकसान पर डिक्लेयर कर दिया इन्होंने।
यार। उसमें
मतलब ये ये और वैसे तो इस पिच पर इन्होंने, हाँ बिल्कुल
मुझे तो रिजवान के लिए बुरा लग रहा था यार, एक सौ इकहत्तर में बैटिंग कर रहा अगला, और बताओ यार दो सौ नहीं होने दिया। व्हाट इज दिस यार।
यार, और मतलब थोड़े से ज्यादा रन हो जाते तो हो सकता है कि 10 विकेट की जगह 9 विकेट से हारते, कम से कम इतनी आ, हाँ।
नहीं ड्रॉ, मैं तो इनके फायदे की बात करूंगा। देखो ड्रॉ करा लो तुम, अगर थोड़ा और लंबा खेलते जाते हैं, अब उन्होंने कर दिया ना, वो दस विकेट तक लेके गए, वो चाहते तो तुमसे एक रन फालतू बना के ड्रॉ डिक्लेयर कर सकते थे, लेकिन नहीं करा उन्होंने, कहा नहीं हम पूरी अपनी बैटिंग लेकर जाएंगे, बना दिए।
हाँ। यस हाँ। लेकिन यहां पर 448 रन, और वो भी तब, पहली बात तो जब 16 रन पर ही 3 विकेट गिर गए थे तब ऐसा लगा था कि पाकिस्तान ने भाई साहब ये क्या ही, मतलब पाकिस्तान बिल्कुल अपने रंग में खेल रहा है।
हम्म करेक्ट,
लेकिन फर्स्ट बॉल, मतलब फर्स्ट बॉल तो नहीं, लेकिन डक पर आउट भी हुए बाबर आजम। वैसे तो बाबर आजम के भाई साहब इस इनिंग में भी डक बनने से रह गई, वो कैच नहीं छोड़ते, अगर वो जो कैच छूट गया उनका सेकंड इनिंग में, वो वहां पर भी दो डक के साथ वो जाते तो बड़ा मजा आता।
हाँ क्या कैच जो छूटा।
ऐसा बाबर आजम के हेटर्स का कहना है।
हम्म आप फैन है,
मैं तो बाबर आजम को पसंद करता हूँ, मैं पसंद करता हूँ, मैं पसंद करता हूँ।
आप फैन है? ये विराट कोहली वाले जितने इधर आए आप इनको बता सकते हैं कितने बड़े बड़े फैन है ये।
अरे बाबर आजम बढ़िया आदमी है यार, मतलब आप अगर उसको देखो बाबर आजम को, क्योंकि मुझे ये लगता है कि अगर कोई भी कुछ नहीं कर सकता तो बॉबसी कर लेगा,
हम्म ये हसन अली बोल के खुद तो गायब हो गया है, उस आदमी को खुद नहीं समझ में आ रहा कि अब मैं क्या बोलूं, मैंने इतना करके छोड़ दिया है।
वो बॉबसी कर लेगा भाई, मतलब किंग कर लेगा।
किंग कर लेगा, कोई मसला है किंग कर लेगा, किंग खुद मसला बना बन के बैठा हुआ है भाई, आप ये क्यों नहीं समझ रहे हैं
लेकिन 448 रन 6 विकेट के बाद जब पाकिस्तान ने डिक्लेयर किया, उसके बाद बांग्लादेश ने बनाए 565, और कहीं ना कहीं बांग्लादेश ऐसा लग नहीं रहा था कि लीड लेगी, लेकिन भाई तारीफ करनी पड़ेगी उन्नीस अठारह सौ साठ में जन्मे जो इनके जो विकेट कीपर हैं, यार इतना टाइम तो हो गया उन्हें खेलते हुए, डेढ़ सौ दो सौ साल से तो खेल रहा है Mushfiqur Rahim.
यार। मुझे तो लगता है कभी कभी वो जो हमें किताबों में पढ़ाए होते हैं ना कि ये रहीम के दोहे हैं, तो ये Mushfiqur Rahim ने ही लिखे होंगे, इतना पुराना आदमी है यार, खेले जा रहा है।
हाँ <laughs>
वही है भाई, दोहे भी लिख रहा है और बाद में बैटिंग में भी मतलब पकड़ के पाकिस्तान की ऐसी कर रहा है।
हाँ, Mushfiqur Rahim ने एक सौ इक्यानवे रन बनाए, लेकिन उसके बाद जो मजा आया, मजा आया जब पाकिस्तान सेकंड इनिंग्स में आया, एक रन पर ऑल आउट।
हाँ।
जिस पिच को ये लोग रोड कह रहे थे, जिस पिच को देखते हुए पाकिस्तान ने कोई स्पिनर नहीं खिलाया।
यार भाई आप टाइमलाइन देखो ना, आप क्रोनोलॉजी समझे, है ना।
हाँ। अच्छा।
आप जब पहले दिन इन्होंने रन बना दिए, दूसरे दिन इन्होंने डिक्लेयर करा, ठीक है जी रन बढ़िया इनके बन गए थे।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसके बाद पाकिस्तान के अंदर वो जो था ना, जैसे वो जैवलिन जीत के आया था, तो फिर उसके बाद वो वहां के वो खड़े हो गए थे मिनिस्टर जो थे, वो जो साथ में, अरे आपका विजन है, आपका विजन है, वैसे उनके यहाँ पे फिर से वही खड़े हो गए थे।
हाँ। हाँ हाँ आपका विजन है सर।
अब की बार मोहसिन नकवी के पास खड़े हुए थे, आपका विजन है।
हाँ विजन है सर, आपका विजन है।
तो इनका विजन था, तो ये वहीं पे अपना जो है पूरे हो गए कि भाई हमारा तो देखो मैच ये हाथ में आ चुका है, अब यहां से हारा नहीं जा सकता है, और ये खुश होकर बैठ गए।
हाँ। हाँ।
तो ओवर कॉन्फिडेंस इसे कहते हैं।
बिल्कुल।
और उसके बाद इनको आइडिया ही नहीं था कि इनके घर की पिच है, सारी दुनिया आइडिया लगा के बैठी हुई है कि चौथे और पांचवें दिन पे बॉल स्पिन होगी, इनको आइडिया नहीं है।
हाँ। इनको कोई आइडिया नहीं है, लेकिन बांग्लादेश ने बढ़िया तरीके से आइडिया कराया जब उनके फास्ट बॉलर्स ने शुरुआत के विकेट लिए, लेकिन बाद में पाकिस्तान की कमर तो भाई साहब इनके स्पिनर्स ने ही तोड़ी, बांग्लादेश के स्पिनर्स ने तोड़ी।
बिल्कुल।
सिर्फ तीस रन बनाने थे, वो पच्चीस रन बनाने थे, तीस रन तीस रन बनाने थे, वो तीस रन बड़ी आसानी से बिना कोई विकेट खोए उन्होंने बांग्लादेश ने बना लिए।
तीस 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 मतलब एक एक आधी कोई दो ले लेते, मतलब थोड़ा सा लगता कि चलो पाकिस्तान ने फाइट फाइट दी थी।
हाँ मतलब थोड़ा सा तो एफर्ट, थोड़ी सी तो फाइट ऐसा तो कर सकते थे कि एक दो विकेट हो जाते दस रन पर, तो पाकिस्तान वाले लोग कहते भाई उम्मीद है, उम्मीद है, उम्मीद है।
हाँ सही बात है।
तो मतलब ये वाली भी उम्मीद हुई नहीं। लेकिन जो मैं ये जो देख रहा हूं भाई, ये क्या है?
क्या क्या है?
अपने घर पर नौ में से पांच टेस्ट मैच कौन हारता है यार?
हाँ हाँ पाकिस्तान।
तो ये पाकिस्तान कहीं जीतेगा नहीं जीतेगा कहीं, या सिर्फ और सिर्फ अरशद नदीम के हवाले है इनका जीत?
अरे यार अभी तो भाई तो अभी तो इतना शुक्र करो कि अरशद नदीम को ये लोग कप्तान बना के नहीं ले आए हैं कि भाई ये बंदा भी फेंकता बहुत बढ़िया है, इससे बॉलिंग ही कराएंगे या फिर फील्डिंग कराएंगे।
हाँ ला सकते हैं भाई। <laughs> ला
और बाकी भाई एक चीज और भी है कि इनकी विजन जो चल रही है, अच्छा इन्होंने आ, कोई स्पिनर तो रखा नहीं था अपने पास, और उसके अलावा जो इनके टेस्ट को लेकर वो थी बहानेबाजी, आप ये देखो कि उन्होंने कहा कि जी बड़े टाइम से ना टेस्ट मैचेस हुए नहीं थे, हम खेल नहीं पाए थे, तो लड़के अभी इंजन गर्म हो रहा है, जंग लगा हुआ है भाई, टेटनस के इंजेक्शन लगवा, तुम सारे के सारे जंग जंग लगाए खड़े हो,
हाँ। हम्म हम्म यार जंग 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 लगी हुई है उसमें। अच्छा जंग वो वो हाँ जंग अलग लोग लड़ते हैं जिसमें वो अलग पिटते हैं, जंग में भी पिट रहे हैं, जंग में भी पिट रहे हैं, हर जगह पिट रहे हैं।
वो अलग। देखें तो हम तो वर्ड प्ले करते रहते हैं, आपसे क्रिकेट प्ले नहीं हो रहा है।
<laughs> लेकिन यहाँ पर <laughs> लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान ने अपने घर पर फरवरी 2021 में आखिरी बार टेस्ट मैच जीता था भाई।
<laughs> हाँ
फरवरी 2021, कोविड चल रहा था उस टाइम पर, सेकंड वेव भी नहीं आई थी 2021 में फरवरी में।
वाह, आप कोइंसिडेंस देखिए ना, कोविड चल रहा था, पाकिस्तान चल रहा था, L H S S Pakistan, R H S S Covid, equal to करें
हाँ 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 ओह या चाइना, चाइना connection, China connection.
साथ में, आप देखें ना एकदम मतलब इक्वल टू आ जाता है।
लेकिन यहाँ पर बांग्लादेश की तारीफ करनी होगी, बांग्लादेश से किसी ने उम्मीद नहीं करी थी बांग्लादेश के हैं।
वैसे कोई कर नहीं रहा है उनकी तारीफ, उनके अपने फैंस के अलावा मतलब
ले हम कर देते हैं, हाँ हम कर देते हैं बांग्लादेश की तारीफ कि भाई भाई टेस्ट मैचेस में कुछ भी कहो भाई, वहां पर गए इतना कुछ हो रहा है घर में, मतलब टर्मोइल टर्मोइल हो रहा है घर में, पर उसके बाद वो पाकिस्तान जाते हैं और शुरुआत में ऐसा सा लगता है कि तीन विकेट जल्दी लेने के बाद यार एक मतलब कुछ भी कहो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस तो डेंट हो जाता है ना कि उसके बाद बाकी जो नीचे वाले लड़के हैं उन्होंने सेंचुरी मार दी, भाई रिजवान ने भी सेंचुरी मारी, और फिर उसके बाद वहां से वापस आना इस टेस्ट मैच में, जबकि पोस्ट मैच में लोग इंटरव्यू देना शुरू कर दिए कि ये मैच तो ड्रॉ है, ड्रॉ है, ड्रॉ है।
क्या चलो। हाँ। टर्मोइल, वाह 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 वाह। हाँ। हम्म। सही बात है। हाँ। हाँ हाँ अरे सारे लेके चल रहे थे इनकी मीडिया वीडिया कुछ।
तो तो तारीफ किसकी है, बांग्लादेश की या पाकिस्तान की?
यार पाकिस्तान की तो बेइज्जती, मतलब Pakistan Cricket Team की, देखिए आप बहुत सारे पाकिस्तान के लोग इस बात पे ऑफेंड हो जाते हैं कि आप ना पूरे देश की ऐसी कर रहे हो, क्रिकेट टीम की कर रहे हैं हम स्पेसिफिकली, बाकी तो देश के हालात जो हैं हम उनकी सरकार की भी कर देंगे, आम लोगों से थोड़ी कोई तकलीफ है हमें।
हाँ। हाँ या हाँ नहीं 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 बिल्कुल नहीं, हाँ ले, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो पाकिस्तान की ये जो क्रिकेट टीम है, मुझे लगता है कि इनको अवार्ड तो देना बनता है यार।
हाँ
मुझे ऐसा तो लगता है कि ये एंटरटेनमेंट का जो ध्यान रख रही है पाकिस्तान की क्रिकेट टीम, और पूरे वर्ल्ड में फैल रही है ये, सिर्फ और सिर्फ ये, और सारे फॉर्मेट्स में अगर आप देखो ये टी ट्वेंटी
करेक्ट। हम्म देखा कोविड पूरे वर्ल्ड में फैल रही है, देखा मैं, मैं आपसे थोड़ी देर पहले कह रहा था।
तो मैं कह रहा हूँ कि जैसे टी ट्वेंटी में जाते हैं अमेरिका से हारते हैं, मतलब ये देखिए आप डेवलप्ड नेशन से भी हार रहे हैं, डेवलपिंग नेशन से भी हार रहे हैं।
वाह यार, मेरा वैसे एक कंसर्न ये भी था कि अभी तक तो ये बोलते थे कि जिम्बाब्वे लेके आ जाओ, न्यूजीलैंड की सी टीम लेके आ जाओ, बांग्लादेश की बी टीम लेके आ जाओ, अब तो बेचारे वो बोलने के लिए भी लायक नहीं रहे।
हाँ। हाँ। हाँ यार ये तो, और ये जो पेस पेस इज पेस यार, ये ये क्या है?
हमारे वाले हमारे वाले डेढ़ सौ पे फेंकते हैं
<laughs> हमारे वाले डेढ़ सौ में फेंकते हैं। मुझे तो लगता है भाई अरशद नदीम को ही ले आओ, वही फेंकेगा तेज इनसे।
भाई, पता नहीं भाई वो भी डेढ़ सौ पे वो फेंक लेगा अपना भाला, लेकिन इनका जो हाल इस वक्त हो रखा है वो क्या करें, ऐसा लग रहा है कि बांग्लादेश भी भाला ही लेके आया था और बिल्कुल सही निशाने पे फेंका है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ मतलब बिल्कुल। और जैसे शोएब भाई कहते हैं कि मतलब खाला जी का घर नहीं है, पर खाला जी का घर बिल्कुल नहीं निकला, इनको बांग्लादेश को हराना भी खाला जी का घर नहीं निकला।
बताया
बहरहाल पाकिस्तान की बड़ी कैड़ी बेइज्जती कर दी है बांग्लादेश ने।
भाई, ये भी एक रिकॉर्ड बना इनका, पाकिस्तान की पहली डिफीट है दस विकेट से एक होम टेस्ट में, इंक्लूडिंग यूएई वाले मैचेस, पहली दस विकेट।
हाँ। ओ वाह, पहली बार इतनी बुरी तरीके से हारे हैं, हारते हर बार है, मतलब आप ये देख रहे हैं आप।
और मेरे ख्याल बांग्लादेश की भी ऐसी है। हाँ, और ये बांग्लादेश की भी पहली टेन विकेट विन है टेस्ट में।
पर मैं कह रहा हूं कि आप पाकिस्तान के लिए देखिए कि हारते ये हर बार हैं, लेकिन पहली बार दस विकेट से हारे हैं, तो आप ये देखिए कि कितना काम कर रहे हैं वो लोग।
हाँ, तो ऐसा है ना कि मतलब हर बार ही एक नया हार तो हर बार होती है, लेकिन आप वैरायटी कैसे लाएं, आप नया नयापन कैसे लेके आए, आप क्रिकेट में अपने एवोल्यूशन कैसे लेकर आए, इसी तरीके से लेके आए।
हाँ। हाँ हाँ आप वैरायटी कैसे लाएं? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आज आप दस विकेट से हारे हैं, कल आप इनिंग डिफीट से हारेंगे, परसों आप फोर फीट कर देंगे, फोर फीट ये तो करते रहते हैं।
पारी से हारेंगे या हाँ। हाँ, और फिर उसके बाद आ, ये भी हो सकता है कि किसी वजह से वो मैच आईसीसी दूसरी टीम को रिवॉर्ड कर दे, क्योंकि पैर उधर पड़ा जाए।
स्पॉट गलत स्पॉट पे पैर पड़ गया।
हाँ वही वो, वो गलत गलत स्पॉट पे पैर पड़
और ये भी हो सकता है कि बाद में चेयरमैन बन गए हमारे जय शाह साहब और बाद में पाकिस्तान Cricket Team पे बैन लगा दें, ये भी हो सकता है।
हाँ। यार बैन नहीं लगना चाहिए, इतना एंटरटेनमेंट कहाँ से आएगा फिर?
मैं देखो, मैं तो वैरायटी की बात कर रहा हूँ, बीच में एक आधा अगर थोड़ा एक आध महीने का बैन लगा दो।
बैन बैन के मैं खिलाफ नहीं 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 नहीं
अच्छा अच्छा दो दिन का, दो दिन दो दिन दो दिन दो दिन, अच्छा अच्छा लगेगा ना, हेडलाइन वेडलाइन आएगी।
बैन नहीं, हम्म, दो दिन यार ये बहुत इंटरेस्टिंग टीम है यार, बहुत इंटरेस्टिंग टीम है, मुझे लगता है ये वापसी करेंगे। और अगर आपको भी लगता है कि पाकिस्तान
रावल रावलपिंडी से वापसी किधर करनी है, है? लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, वेयर, मुल्तान।
अपने अपने घर में वापसी करने वाले, लेकिन आपको क्या लगता है पाकिस्तान की इस हार पर, क्या आप भी इस पाकिस्तान की हार को देखकर मतलब आप आश्चर्यचकित हो या आपको लगता है कि ये तो होना ही था?
अच्छा वकार भाई भी चले गए, वो थोड़े दिन के लिए आए थे वहां पे, वो मोहसिन नकवी साहब के वो बन के आए थे कि सलाहकार क्रिकेटिंग अफेयर्स को लेकर।
हाँ हाँ, बोले मैं नहीं कर रहा इसके साथ, इस टीम के साथ काम। हाँ सही बात है।
वो इससे पहले कि हमारी 10 विकेट की मतलब पाकिस्तान की वो हार आती, उन्होंने कहा भाई साहब मेरे को तो पता है यहाँ पे क्या चल रहा है, अच्छा भाई मैं चलता हूँ।
हाँ वो मैं, मेरा हो गया, मेरा हो गया, मैं चलता हूँ। लेकिन ये जो लड़ाई की जो खबरें आ रही है इस पर भी एक वीडियो लेकर आएंगे। ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम नहीं, बिग बॉस का घर है, वहां पर सारे के सारे जो 11 खिलाड़ी हैं वो आपस में लड़ रहे हैं।
अच्छा
इस पर क्या बातें चल रही हैं?
आप ये कहना चाह क्या आप ये कहना चाह रहे हैं पाकिस्तान में हर टाइम शूटिंग होती है?
देखिए वो तो होती है, देखिए हर तरीके की।
कौन सी वाली?
<laughs> लेकिन बहरहाल आपका क्या कहना है पाकिस्तान की इस जबरदस्त बेइज्जती वाली हार पर, वो जल्दी से कमेंट्स में लिखकर बता दीजिएगा। बाकी इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। मेरा नाम है chayan rastogi और आप देख रहे हैं स्विच।
मैं abhishek manchanda, स्विच।